एलो गाइस वेलकम बेक टू माई चैनल आज की इस वीडियो में बताने वालों की यूटूब से कॉपी राट किलेम कैसे हटाएं अगर आपने किसी और का सौंग या किसी और की वीडियो या फिर आपने कहीं और से डाउलोड करके अपने यूटूब चैनल में डाली हो तो यूटूब उससे कॉपी राट देता है अगर आप इस चैनल पर नाये हो तो प्लिस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए साथ में बेल आइकन को प्रेश कीजिए ताके आने वाली वीडियो को नाटिविकाशन आप तक पहुश सकें तो गाइस आज आपको लाइफ पूरूपर के दिखाऊंगा प्लिस इस वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत करना वरना आपको कुछ समझ में नहीं आएगा तो चलिए चलते हैं अपने क्रूम ब्रॉजर में जाने के बाद वहाँ पर सार्च करना यूटूब डॉट कॉम आपका यूटूब ऊपन हो जाने के बाद आपको डेस्टॉप साइज में कर लीना है आपको फिर अपने एकांट में आना है आने के बाद आपको यूटूब क्रेटीव स्टूडियो में जाना है YouTube Studio में जाने के बाद आपको वीडियो में जाना है वीडियो में जाने के बाद आपको फिल्टर में आना है फिल्टर में आने के बाद आपको copyright claim दिखाई देगा देखें गाइस कुछ दिन पहले मैंने YouTube में अपनी कुछ वीडियो अपलोड की थी YouTube ने मेरी वीडियो को में Copy Clean दे दिये है अब Copy Claim में क्लिक करना है Kilik करने के बाद यहाँ पर आना है यहाँ पर Guys आपको Copyright claim दिखाई दिय रहा होगा उसमें क्लिक करना है उसमें किलिक करने के बाद SRE Detail में जाना है SRE Detail में जाने के बाद आपको select action दिखाई दे रहा होगा उसमें click करना है उसमें click action के जाने के बाद आपको replace song में जाना है replace song में जाने के बाद आपको कुछ YouTube के तरफ से song प्रवाइड होंगे उसमें से song कोई भी song आप अपने वीडियो में डाल सकते हैं add कर सकते हैं और उस song को यहां से save कर सकते हैं यहां save को option दिख रहा होगा वहाँ पर जाके save कर लेना है और नीचे save को option आ रहा होगा उसमें जाके save कर लेना है इससे आपका copyright के लिए हट जाएगा अगर आपको यहां वीडियो पसंद आई हो तो प्लिस लाइक केजिए कमेंट केजिए सेर केजिए और सब्सक्राइब केजिए थैंक यू